S B I clerk, जी हाँ, S B I clerk दो हज़ार इक्कीस, आप सब इसकी तैयारी कर रहे हैं और मैं हूं अमित पांडे। मैं कुछ आपको टिप्स बताने आया हूं कि आप अपने डे को कैसे प्लान करें। सबसे पहले मैं बात करना चाहता हूं आजकल के माहौल के बारे में। थोड़ा सा माहौल थोड़ा सा नेगेटिव है और ये पिछले साल भी था। मैं आपको सिर्फ ये बोलता हूँ, घर में रहिए, सेफ रहिए। लास्ट ईयर भी सब कुछ देखा है आपने, तो ऐसा होता है ना कि अगर पहली बार कुछ हो रहा हो तो समझ में आता है, लेकिन ये सब कुछ भी लास्ट ईयर में था। ऐसा लग रहा था कि पता नहीं अगला साल आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन चीजें हुई, आगे का कुछ पता नहीं है, बट कम से कम जो दिन बीत रहे हैं, जो चीजें बीत रही हैं, जो समय बीत रहा है, उसमें पॉजिटिव रहिए, अपनी मेहनत को कंटिन्यू करिए, क्योंकि एग्जाम तो होगा और जरूर होगा। तो अगर आप S B I clerk की तैयारी कर रहे हैं तो सबसे पहला काम कि आप अपने बेसिक कॉन्सेप्ट्स को ठीक करिए, क्योंकि जो मैं मॉक्स कराता हूँ, चाहे मैं अनअकैडमी ऐप पे करा रहा हूँ, चाहे मैं यूट्यूब पे करा रहा हूँ, मैं देखता हूँ कि बच्चों का बेसिक बहुत खराब है। अगर सवाल थोड़ा सा बदल दिया जाए तो दिक्कत हो जाती है, तो गलत कर देते हैं वो लोग। तो दोस्तों अपने बेसिक्स को ठीक करना है, ये आप मान के चलिए। आप कुछ मत करिए बट अपने बेसिक्स को जरूर सही करिए, क्योंकि अगर सवाल जरूरी नहीं होता कि सेम टू सेम एग्जाम में आए, सवाल बदल के भी आ सकता है, तो आप उसके लिए तैयार रहिए, बेसिक्स को अच्छा करिए। और दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है सीरीज, क्वाड्रेटिक और सिंप्लीफिकेशन, अप्रॉक्सीमेशन। सीरीज अगर आपकी थोड़ी सी लगता है आपको वीक है या वीक नहीं भी है, अगर वीक है तो दिन के कम से कम पचास सीरीज, मतलब नोट कर लो इसको, पचास सीरीज एक दिन में। सिंप्लीफिकेशन के अप्रोच आपको पता होना चाहिए। ऐसा नहीं कि उठा के आप काट रहे हैं, सॉल्व कर रहे हैं, नहीं, बहुत फोकस के साथ पढ़िए, सवाल को रीड करिए और उसका कोई शॉर्टकट ढूंढिए। पचास सीरीज आप प्रैक्टिस करो डेली। और प्रैक्टिस करने का तरीका क्या है, आंसर मत देखो, लॉजिक खुद से ढूंढो। चाहे एक सीरीज आपने उठाया, आपसे आ ही नहीं रहा, आ ही नहीं रहा, आ ही नहीं रहा, बिल्कुल लॉजिक बन ही नहीं रहा है, कोई बात नहीं, दूसरी उठाओ, उसको छोड़ दो, फिर उसके बारे में बाद में सोचो, खाना खाते हुए, पानी पीते हुए, वॉक करते हुए, think about that series. Same goes with, अब सिंप्लीफिकेशन का क्या है, ये सिंप्लीफिकेशन आपके सामने है, उसको सोचो माइंड से सॉल्व हो। अर्थमेटिक को सोचो माइंड से सॉल्व हो। माइंड का एक बहुत खतरनाक गेम होता है, जितनी जल्दी आपका ये दिमाग चीजों को पकड़ लेता है, उससे पेन से लिखोगे तो दिक्कत हो जाएगी। क्यों? क्योंकि माइंड हंड्रेड परसेंट यूज हो जाता है जब आप सवाल को पढ़ रहे होते हो। ध्यान रखिए, पचास सीरीज आपको करनी है अगर आप सीरीज में कमजोर हैं, और अगर आपको लगता है कि आप ठीक हैं तो बीस सीरीज करिए डेली के, ट्वेंटी सीरीज आप करिए।
और अपने आप को एक सीरीज में मास्टर बना लीजिए। मतलब जैसे कोई पूछे तो बोलो यार अब सीरीज है, मुझसे पूछो ना, मैं करता हूँ। सिंप्लीफिकेशन, इतने लॉजिक ढूंढ लो, ये चीजें ब्रेकआउट करना शुरू कर दो। आपने मेरी क्लासेस ली होंगी, जो जो टिप्स मैं बताता हूँ कि यार कैसे हाफ डबल करना है, कैसे पूरा मल्टीप्लाई नहीं करना है, उस तरह से आप सिंप्लीफिकेशन करना शुरू करो। और कोई पूछे तो बोलो कि सिंप्लीफिकेशन मुझसे पूछो। क्वाड्रेटिक, क्वाड्रेटिक आता सबको है, पर कंपैरिजन में गलती होती है। इतना फोकस कर लीजिए कि क्वाड्रेटिक कभी गलत ना हो। इतने मॉक दे दीजिए, आप मेरे साथ भी मॉक दे सकते हैं, मैं भी लाइव मॉक कराता हूं। इतना कुछ कर लीजिए कि दिक्कत ही ना हो। अब आगे बात आती है, सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है अर्थमेटिक। अर्थमेटिक में कुछ सवाल टफ आते हैं, कुछ सवाल इजी आते हैं, कुछ सवाल ओरली हो जाते हैं, कुछ सवाल टाइम टेकिंग होते हैं। आपको दोनों करने हैं। अगर आप ओरली जो जो बिना पेन के हो जाए, आपको उसमें एक मिनट लगेगा, तो जिसमें एक मिनट लगेगा उसके लिए आपके पास टाइम ही नहीं बचेगा। और कंपटीशन इतना है कि आपको फुल मार्क्स चाहिए होंगे, आपको थर्टी मार्क्स चाहिए होंगे। आज सुबह एक मॉक लिया था मैंने अनअकैडमी पे, उसमें पांच लोगों के ट्वेंटी फाइव थे आउट ऑफ थर्टी फाइव, पांच लोगों के सेम मार्क्स। तो मतलब कंपटीशन है और बहुत है। आपको कुछ अलग करना पड़ेगा, आपको सेलेक्ट होना है। अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो कुछ ना कुछ तो अलग करना ही पड़ेगा। तो ओरली सॉल्व करने का ट्राई करिए, रीड करिए, फील करिए। क्वेश्चन को आपने पढ़ लिया, अपने दिमाग में रखो, उसको धुनते रहो, दिमाग को चलाते रहो, मेक it active. और टाइम मान के चलो कि कम है तुम्हारे पास, और अपने उस टाइम को यूटिलाइज करो। पुरानी चीजें, एक ही चीज को कितनी बार पढ़ोगे, एक्सप्लोर करो सवाल्स को, क्वेश्चंस को एक्सप्लोर करो, नए तरीके सीखो, नई चीजों को सीखो और अपने आप को डे बाय डे इंप्रूव करते चलो। तो अर्थमेटिक को रीडिंग करके आप ठीक कर सकते हो, कॉन्सेप्ट करके ठीक कर सकते हो। क्वाड्रेटिक हो गया, सीरीज हो गया, सिंप्लीफिकेशन, अप्रॉक्सीमेशन। उसके बाद बात करेंगे डी आई की, डेटा इंटरप्रिटेशन। डेटा इंटरप्रिटेशन एक ऐसा पार्ट है ना, मैं देखता हूं आप लोगों को एक पूरा तरीका पता है कि सीधा सॉल्व करना ही है। नहीं नहीं, उसको थ्रू आउट पता है क्या है, अभी अभी की तैयारी में आप लोग स्ट्रगल नहीं करते हैं, आप लोग सीखते ही नहीं। आपको लग लगता है कि ये वाली चीज अगर सीखूंगा थोड़ा सा तिरछा हो जाएगा तो मेरे को इसमें तो बहुत टाइम लग जाएगा, इससे बढ़िया मैं सीधा मल्टीप्लाई कर लूं या डिवाइड कर लूं। आप डी आई नहीं कर पाओगे ऐसे। मैं मॉक्स कराता हूं, जो सवाल पंद्रह सेकेंड में हो सकता है वो सवाल में पैंतालीस सेकेंड लगते हैं। रीजन सिर्फ ये है कि आप स्टार्टिंग में ही मल्टीप्लाई कर देते हो, स्टार्टिंग में ही सब कुछ कर दोगे तो बात के लिए कुछ तो छोड़ो।
डी I के बहुत ट्रिक्स होते हैं, डी I में बहुत ज़्यादा थॉट प्रोसेस होता है। तो जैसे मुझे पता है कि आप लोग एक्सपीरियंस हैं, आप अगर मॉक दे रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि आप तैयारी ऑलरेडी दो महीने तीन महीने से कर रहे होंगे। सिर्फ मेरा मकसद आपको ये बताना है कि instead of solving it completely, break out करो चीजों, हाफ हाफ पार्ट में सॉल्व करो। जैसे कैसलेट है, कैसलेट की पूरी डी I है। अगर आप मॉक देते हैं तो अपना बना लीजिए कि पांच सवाल हैं, क्या दो दो निकाल लो अगर निकलते हैं तो, नहीं तो छोड़ दो। एक डी I आपने देखा, डी I पढ़ा, डी I के चार सवाल बहुत इजी थे, पांचवा में ज्यादा टाइम लग रहा है, छोड़ दो। बीस मिनट में एम करो कि आपको थर्टी प्लस मार्क्स लाने, और इस एम के तहत दो चार सवाल अगर छूटते हैं तो छूटने दो, बट मॉक्स करिए। मैं खुद आपको मॉक्स करवाता हूं, अच्छे से पढ़िए, कॉन्सेप्ट को स्ट्रॉन्ग करिए, और अगर कोई सवाल आपके पास होता है तो जरूर इस कमेंट सेक्शन में बताइएगा और मैं कोशिश करूंगा कि मैं आपको जरूर उसका जवाब दूं। दोस्तों धन्यवाद आप सबका। Thanks for being here, take care, bye, thank you guys.